ना तो मजहब इजादत देता कि आप एंक्राउचमेंट करो तद्दस फिट रोड गेरो और ना हिंदुस्तान का कानूल इस चीज़ की इजादत देता है हम अगर मस्जिद में नमाज पढ़ने के नहीं जाते हैं तो पाइक भी इस रोड पे लगा के जाते हैं अब यहां पर लोग ठीये वाले बैठते हैं हमारे क्रेट में तो यहां पर भी सिस्टम हो सकता है इस तरा का दोस्तों सबसे पहले आप सब लोगों को रमदान की बहुत-बहुत मुबारत बात आप जामिया नगर ओखला की जिस कालोनी में भी रहते हों अगर आप रमदान को इंजुआ करना चाहते हैं तो बटला हाउस जाकिर नगर जरूर आएं लेकिन एक बात ध्यान रखिए जब आप बटला हाउस आएं जाकिर नगर आएं तो यह पास सोच के आएं कि यहां मिं है वो है गलत तरीके से पार्किंग और दुकरंदारों का रोड पर ठीया लगाना सबसे पहले मैं रमदान की मुझा बात पेश करता हूं आप तमाम लोगों को देखिए दो साल से जो रमदान थे वो पोविड की नजर हो गए और अल्ला का बहुत बड़ा करम है कि इस बार हाला साजगार हैं और हमें मौका मिला है अपनी दुखाने कोलने का तो हम खुश हैं और अल्ला अगरा में इस बार मार्किट भी आप देखें कितनी रौनक है माशालला से और लोग अपने कारुबार में लगे हुए हैं काम चलना है अच्छी बात है दुखंदार को दुखंदारी चले वो भी अच्छी बात है लोगों को समान खेदने में आसानी हो ये भी अच्छी बात है लेकि दुखंदार जो रोग दुखाने बाहर निकाल लेते हैं यही र हम किसी की रोजी रोटी के खिलाफ नहीं है लेकिन हम यह चाहते हैं कि सिस्टम के दाइरे में काम होना चाहिए ना तो मजभ इजादत देता कि आप एंक्रॉजमेंट करो तद्दस्विट रोड घेरो और ना हिंदुस्तान का कानून इस चीज़ की इजादत देता है तो जो ठिये लगा रहे ры हैं वो सरसर घल्स कर रह हैं बलके दीसरे लोगों पर जुन कर रहे हैं और उनका मफाद चुड़ा है क्योंके वो ठिये के पैसे लेते हैं वो 10,1000,20,000 रुपे लेते हैं और ये जो ठिये वाले हैं इनको लोग देखते हैं गुरुबत की निवा से के ये दुकाने खाली पड़ी हैं तो अगर ये ठीय हड़ जाएंगे तो किसी की रोजी रोटी पैसर नहीं पड़ेगा जो मार्किट की दुकाने खाली पड़ी हैं कंप्लेक्सिस की वह सारी आबाद हो जाएंगी और सब लोगों के काम चलेगा अब इसकी वह से इतना मुतासिर है मैं बताओं पहले यहां पर भार का कस्टमर आया करता था कालगजी के लोग आते थे और श्री नवाजपुरी से आते दें दूर दूर से लोग आते थे लेकिन अब कस्टमर सिर्फ लिमिटेड रहे गया हमारे एरिया का जो शाहिनबाद का कस्टमर है वो भी यहां पर आने में कत्राता है एक जमाने में खतीम साब ऐसा था कि जाकिन में बड़ला होस के लावा यहां तो मरकेट ही नहीं थी शाहिनबाद भी बहुत नहीं बना था अगर तीन चीदों पर कंट्रोल अगर हो जाए तो यह लाका सही हो जाएगा सबसे पहले तो यहां पर ठीए जो दुकानदारों ने लगवा रख्यां अपने आगे और जो रोड घेर कर नाजाइस पंद्रह भी सजार रुपे वसूल रहे हूं ठीए वालों से वह सरासर घल अब खेले वाले यहां पर बहुत सारे ऐसे हैं जो दूर-दूर के अरियास से आते हैं अब वो क्या करते हैं कि यहां पर रेंगते रहते हैं अब कोई काड़ी आ गई वरंदेरी आगे हो कर लिया फिर महीं खड़ा हो गया अब यहां पर आप देखिंगे शिभली भाई तो लोगों ने लगाना शुरू कर दिया बिल्कुल बिल्कुल दिवाइडर पर कुरूब कर दा यहां यहां पर रोड देखें कितना नेरो है मुश्किल ते पांच कुट जगा है अपि मैं जाकिर नगर से पटला उदाने में मुझे दस मिनट लग गए तो हमने इसके लिए ए तो सुबा जैसे पुरानी दिल्ले रियास में सुबा पांच बजे छे बजे से मार्केट लग जाती है और ग्यारा बजे तक लोग ठीये वाले बैठते हैं मार्केट में तो यहां पर भी सिस्टम हो सकता है इस तरह का जो दुकान की स्टेयर से जो पैड़ी या स्टीडिया है दुकानों की उस पर लगाएं वैसे अलेक्स से कोई टेबल ठीया नहीं होना चाहिए और रात में मार्केट नौ बजे बंद हो जाती है बटला उसकी साड़े आठ नौ बजे तो नौ बजे से आप साड़े ग्यारा बजे तक हम टाइनीं कर वालेंगे तो तीन गंटे दो गंटे आपको रहा के मिलेंगे और सुबह में मिल जाएंगे तो टूपैर के टां मार्केट खुछने के पात भार्यटि आःड हैं और दूसरा प्रश्टाहूर रखते हैं लोग भीपर की वालें जाकर नगर की लग भाई हमारे हो हैं वो बादार आना पसंद नहीं करती हैं वह इंटर से लोकल में आते हैं वहीं उनसे सामान ले रहती हैं तो इनका तो सामान है और ज्यादा भी तेगा अगर इस चीज़ को अप्लाई करें तीसरा मैंने सुझाव यह लिए आता है कि मार्केट की एक दिन की चिप्टी हो जा करते हैं कि बच्चों को कारोबार मिला है यह रिक्षा के वजब है लेकिन आर्केट एरिया में पर्मार करो जुलैना बार खकन बार जे तो आज से जो हमने थाने में बात करी थी, मिटिंग हुई थी, तो उसमें हमने सुझाओ रख्था था कि रशावर्स में, पीकावर्स में, उससे रोजे से आदा एक गंटा पहले, तीन चार गंटे के लिए रिक्षा बिल्कुल में लोड कर दिये जाए, और इंटरनल रोड जो है, जैसे मुराजी रोड हो गया, यहां से एंटरी हो, ऐसी जाकितनगर का 18 नंबर कली, 22 नंबर कली का जो एरिया है, वहां से एंटरी हो, लेकिन में लोड से ना हो, और उसमें को माजूर आदी है, जो बिशारी महिला है, कोई या बुमर्ग है, उसके लिए बोडी लि लोजे भी रख रहे हैं, नमाजें भी पढ़ रहे हैं, माशालला से, हज भी कर रहे हैं, लेकिन जो हुकुकल इबाद का कौला में हमारा वो बिल्कुल सिफर हो चुका है, हमारे मामला सही नहीं है, हमारे अखलाक सही नहीं है, हम पैसों के लेन देन में कुताही करते हैं, ह इतना पुरा जाम लगावा था कि वहाँ पर लोगों ने उल्टी शीदी भाई के खड़ी कर रखी थी मैं मैसे ये देना चाहता हूं कि रमदान का पाक महीना है मुबारक महीना है हम लोग अबादत करें और खास तोर से हम लोग एक दूसरे का ख्याल करें हम एक दूसरे के सा माल नम अअच चाहए हमारे अखलाक अच्छे होने स deteriorated को बाद़ें हम किसी पर जुम ना करें हम किसी का माल नहीं हम ईक इहां आपकर जाता हूं प्लेगा-शिली भाई हमने दुकान के आगे अपना आ招िवर्ट को डिस्फिले कर रखाए लग भर रखर्णा है तोowaćाहां की बाइक खड़ी होती है कि उसको जगानी मलती है तो आदा रोट एंप्रोच हो लिया तो मेरी अपील है और मैं लोगों से कहता रहता हूं कि अगर और तमान लोगों सभी अपील करता हूं कि अगर आप जुकान पर कहीं पर्चेदिंग करने के नहीं जा रहे हैं यह होटल में खाना खाने के नहीं है तो खुदा के वास्ते गजियों में खड़ी कर दो कि आपको भी आसानी होगी अब बंदा खाना खा रहा है होटल में बैटावा उसने बाइक रोट पे लगा रखती है अब कोई आदमी होरं ले रहा है वो होता ही है मुमन यह वो बंदा हमचारा खा अब क्या आता है अपना फिर पाइक सही करता है उसके बाद जाता है तो लिसना तो आद में खुती हो रहा है ना अपनी वजह से